जो भी ये ऐसे इंपॉर्टेंट ग्रह होते हैं ना, जिनका इंपॉर्टेंट इन द सेंस जिनका कि transit थोड़ा लंबे टाइम पीरियड के लिए होता है, जैसे Jupiter हो गया, सैटर्न हो गया, राहु हो गया, इनका जो transit है वो लगभग, जैसे Jupiter का एक साल, शनि का लगभग ढाई से तीन साल और अपना राहु का अठारह महीने के लिए। ये transit जो है ये आपके लाइफ का एक टोन सेट कर देते हैं। ठीक, टोन सेट करने का क्या मतलब है कि ये जहां पे भी जिस भी हाउस या जिस भी साइन से अभी इनका transit होगा और वहां बैठ करके और भी जिन भी हाउसेस को ये इन्फ्लुएंस करेंगे, आप उससे रिजल्ट्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं उन पर्टिकुलर हाउसेस से रिलेटेड। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि जो बाकी प्लैनेट्स हैं, जैसे कि सूर्य हो गया जो एक महीने का transit जिसका होता है, या मंगल का, या मरकरी का, वीनस का, चंद्रमा का, इनका transit भी इंपॉर्टेंट है। वो क्या करेगा, जो आपका सूर्य, अगर मान लीजिए Jupiter है किसी पर्टिकुलर हाउस का रिजल्ट अब आपको लगता है कि अगले एक साल के अंदर आपको दे सकता है, ठीक, तो फिर सूर्य उसके अंदर एक महीने का आपको ऐसा टाइम पीरियड बताएगा जहां पर कि वो जो इवेंट है वो हो सकता है। ठीक है, मान लीजिए Jupiter किसी एक पर्टिकुलर हाउस को एक्टिवेट करता है, उस एक साल के अंदर उस हाउस का लॉर्ड जो है, जो भी मान लीजिए Jupiter अगर मरकरी के हाउस को एक्टिवेट करता है, तो मरकरी अगर उस हाउस में जाए या उस हाउस को एस्पेक्ट करे transit के अंदर, तो मरकरी का transit भी इंपॉर्टेंट होगा, राइट। लेकिन वो तो बहुत माइन्यूट लेवल पे हम चले गए। मेजर लेवल पे क्या होता है, ये तीन ग्रह शनि, राहु और Jupiter, जिनका transit बहुत लंबे टाइम पीरियड का होता है, वो लाइफ में मेजर चेंजेस या मेजर इवेंट्स को ट्रिगर करते हैं। अब ये ट्रिगर वर्ड मैं क्यों यूज कर रहा हूं, क्योंकि सबसे पहले ये समझिए, आपके लाइफ में होगा वही जो दशा बताएगा, जो आपका कुंडली बताएगा, राइट। क्योंकि Jupiter का जो ये transit है Taurus के अंदर, वो तो ह, हो, ये जो हो रहा है ये हर किसी के लिए हो रहा है। ऐसा तो नहीं है कि मेरे लिए अगर Taurus में जा रहा है तो आपके लिए वो जेमिनाई में जा रहा है, ऐसा तो नहीं है। लेकिन मेरी कुंडली के अंदर जो रिजल्ट्स मुझे आएंगे वो आपकी कुंडली में जो रिजल्ट्स आएंगे उससे बहुत ज़्यादा अलग होगा, है ना। तो वो किस बात पे डिपेंड करता है कि मेरी ओवरऑल कुंडली जो है वो कैसी है, और साथ ही साथ जो मेरा अभी दशा चल रहा है वो मेरी कुंडली में कौन से हाउसेस को एक्टिवेट कर रहा है। ठीक, तो ये एकदम ध्यान में रखिएगा कि जो भी हम रिजल्ट डिस्कस करेंगे उसके हिसाब से हम बेसिकली ये डिस्कस करेंगे हर ascendant के लिए कि Jupiter अभी किस तरह के रिजल्ट दे सकता है। उसके बाद अपने को एक लेवल और आगे जाकर के देखना पड़ेगा कि जो दशा चल रही है उस इंसान की वो भी सेम चीज़ को सपोर्ट कर रही है या नहीं कर रही है, और दूसरा कि जो भी ये इवेंट है उसके लाइफ में होना भी है या नहीं होना है। जैसे मान लीजिए कि कोई अगर Aries ascendant है, तो हो सकता है कि उसकी जो ये Jupiter का transit है Taurus के अंदर, उसमें उसकी शादी करवा दे वो, राइट। या फिर मान लीजिए कि कोई गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन कर रहा है तो उसको गवर्नमेंट जॉब दे दे, लेकिन उसकी कुंडली में पहले वो प्रॉमिस्ड होना चाहिए वो पर्टिकुलर इवेंट। अगर उसकी कुंडली में या उसकी लाइफ में वो इवेंट नहीं है तो नहीं होगा, चाहे कुछ भी कर लें, ठीक। तो transit जो है वो इतना ही रिजल्ट देगा जितना कि बर्थ चार्ट प्रॉमिस कर रहा है और जितना कि दशा जो है अलाउ कर रहा है, उसके बियॉन्ड transit जो है रिजल्ट नहीं देगा। अब इस बात को लेकर के चिंता मत करिएगा, क्योंकि अगर आप दशा नहीं भी देखते हैं, ठीक, भगवान का आशीर्वाद अगर आपके ऊपर है तो आप transit से भी किसी को रिजल्ट बताएंगे ना तो वो काम होगा। क्योंकि एक बात समझिए, जो हम साइंस सीख रहे हैं वो एक डिवाइन साइंस है। उसका मतलब क्या है, आपके पास आज कोई इंसान आएगा ही इस काम के लिए कि वो बोलेगा मेरा ना, मैं घर देख रहा हूँ, मेरा घर होगा क्या, ठीक है। अब कोई तो कारण है ना, मान लीजिए वो बत्तीस साल का, चौंतीस साल का, चालीस साल का, पच्चीस साल का, कितने भी साल का वो इंसान हो, उसको इसी टाइम में आप ही के पास क्यों आया है ये पूछने के लिए कि जो है मैं घर खरीदने का सोच रहा हूँ, ठीक है। मई आने वाला है, मई के अंदर जो है ये transit होगा Jupiter का, राइट। तो Jupiter अगर Taurus में है तो आपको देखना होगा कि वो Taurus से उसके फोर्थ हाउस को, राइट, उसके ट्वेल्थ हाउस को, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस इन्वेस्टमेंट का हाउस होता है, राइट, किसी तरीके से इन्फ्लुएंस कर रहा है या नहीं कर रहा है, राइट। अगर कर रहा है, वो बंदा भी आपसे पूछ रहा है, ठीक है, तो फिर मान के चलिए कि इस हो-, बात के होने के चांसेस तो आपको दिख रहे हैं। तो फिर आप स्टेप वन में transit देख सकते हैं, स्टेप टू में जाकर के जो है आप दशा देखिएगा तो हो सकता है कि दशा भी आपको बता रहा हो कि ये काम जो है ये इसका हो सकता है, ठीक है। तो हम देखेंगे वही, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा ये बेसिक प्रिंसिपल आपको सेट करना चाहता था कि कभी-कभी कोई आए और एकदम बेचैन होकर के अगर कोई आ रहा है, ठीक है, तो समझ लीजिए कि कुछ ना कुछ कारण है कि वो आपके पास ही आया है, राइट। तब transit के बल पे भी आप, अगर आपको लगता है, एक तो बेसिक आइडिया आपको उसके सामर्थ्य के बारे में, कितना उसके पास पैसा है, नहीं है, खरीद सकता है, नहीं खरीद सकता है, ये तो आपको उसके बारे में अंदाजा लग जाएगा। तो सिर्फ transit यूज करके भी अगर आप प्रेडिक्शन देना चाहते हैं तो वो भी जो है वो आप देख सकते हैं। उसके अलावा एक और चीज़ बता दूं, देखिए Jupiter से अच्छा कोई ग्रह हम अगर बोल पाएं तो हम बोलेंगे सूर्य है, या बराबर ही के होगा, राइट। Jupiter और सूर्य दोनों ही टिपिकली ये अच्छा ही करना चाहते हैं किसी के लाइफ में, है ना। लेकिन हो सकता है कि किसी किसी कुंडली में Jupiter जो है अगर उसको नेगेटिव रिजल्ट देना है तो देगा, लेकिन in most of the cases जो ये ग्रह है Jupiter Guru, ये आपको अच्छा रिजल्ट ही देना चाहता है, ये बुरा रिजल्ट नहीं देना चाहता है, ठीक है। क्योंकि Guru का काम क्या है, अगर मान लीजिए किसी को आप Guru मानते हैं अपना, तो कभी आपको लगता है कि Guru आपके लिए कुछ बुरा करना चाहता है? टिपिकली नहीं, है ना। There will be certain cases, certain combinations जहां पर कि बुरा रिजल्ट मिल सकता है। उसके अलावा एक और चीज़ याद रखिए कि Jupiter जो है वो बहुत ही ज़्यादा भारी ग्रह है, है ना, बहुत ही ज़्यादा भारी, भारी मतलब उसका वजन एक तरीके से कह लीजिए कि बहुत ज़्यादा है। तो जिस भी हाउस से उसका transit होगा ना आपकी कुंडली में, वहां पे आप प्रेशर तो पक्का फील करेंगे, इवेंट चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो वो सेकेंडरी है, लेकिन एक बहुत हद तक ना आपको वहाँ पे दबाव बहुत ज़्यादा महसूस होगा। स्पेशली अगर आपका Taurus के साइन में चंद्रमा हो या आपका लगन ही जो है वो Taurus का हो, तो उस केस में मेंटल आपको प्रेशर जो है फील होगा। इवेंट हो सकता है कि फिर भी अच्छे आ जाए, लेकिन मेंटली you know like आपको लगेगा कि यार बहुत कुछ हो रहा है लाइफ में, तो वो होगा। क्यों? क्योंकि Jupiter बहुत ज़्यादा भारी ग्रह है और वो मेजर चीज़ें चेंज करवा के जाएगा आपकी लाइफ के अंदर। उसके अलावा एक और चीज़ समझ लीजिए, Jupiter किसके साइन में जा रहा है? Taurus के साइन में जा रहा है। अभी जो Taurus का साइन है वो किस चीज़ का साइन है? वो है पैसे का साइन, फैमिली का साइन, राइट। वो है एक अर्दी साइन। अर्दी साइन एनीवेज आप उसको रिलेट कर सकते हैं किसी से, रिसोर्सेज से, है ना। वो एक फिक्स्ड साइन है। तो कुछ चीज़ें आप मान सकते हैं कि ना थोड़ी सी स्टेबिलिटी इन जनरल आपको दुनिया में देखने को मिलेगी, राइट। जो एक अभी अनस्टेबल माहौल बना हुआ है उसका कारण अभी शनि मंगल का एनीवेज जो है कंजंक्शन होने वाला है, तो आपको और ज़्यादा दिखेगा जो उसका बुरा प्रभाव है। लेकिन जब Jupiter Taurus में जाएगा तो कुछ एरियाज ऑफ द वर्ल्ड में आपको एक ये भी दिखेगा कि थोड़ा स्टेबिलिटी भी लेकर के वो आ रहा है, ठीक है। उसके बाद एक और बात ध्यान रखिए कि Taurus का जो साइन है वो हमारे खान पान का साइन है, आप खाते हैं। Jupiter जहां कहीं भी होगा आपकी कुंडली में, अब ये साइन ऑफ Taurus जो है आपकी कुंडली में कहीं पे भी हो सकता है, किसी भी हाउस में साइन ऑफ Taurus बैठ सकता है। मतलब अगर सपोज करिए कि अगर आपका कैंसर ascendant है तो Taurus आपके एलेवेंथ हाउस में बैठेगा, राइट। तो वो उस जगह के सिग्निफिकेशंस को बहुत ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करेगा, क्योंकि Jupiter जो है वो एक्सपैंड करता है चीज़ों को, राइट। तो हो सकता है कि अगर एलेवेंथ हाउस में है तो आपके इनकम को बढ़ा दे, जो रेगुलर डेली इनकम आपका फ्लो है उसको बढ़ा दे, राइट। बट एक बात याद रखिए, हर किसी के लिए एक चीज़ कॉमन क्या रहेगा कि Taurus का साइन मैंने क्या कहा, खाने पीने का साइन है। तो खाने पीने का बहुत ध्यान रखिएगा, स्पेशली Taurus अगर आपके सेकेंड हाउस में आ रहा हो, आपका सेकेंड लॉर्ड Taurus में हो, या Jupiter किसी भी तरीके से, आगे जो भी हम प्रिंसिपल डिस्कस करेंगे उसके हिसाब से Jupiter किसी भी तरीके से अगर आपके सेकेंड लॉर्ड को भी इन्फ्लुएंस कर रहा है along with being in the sign of Taurus, तो खाने पीने का ध्यान रखिएगा, नहीं तो फूल के टमाटर भी हो सकता है। क्योंकि वो क्या करेगा, आप इतना खाना शुरू करेंगे, इतना खाना शुरू करेंगे, क्योंकि उसको बस एक्सपैंड करना है, तो आपको इस बात का ध्यान नहीं रहेगा, लेकिन हो सकता है कि वो आउट ऑफ प्रोपोर्शन जो है वो चला जाए। तो इन सब छोटी छोटी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। अभी बेसिक प्रिंसिपल कुछ डिस्कस करते हैं, उसके बाद एक एक करके हर एक इन, जो इंडिविजुअल ascendant है उसके बारे में जो है हम बात करेंगे, ठीक है। अब Jupiter जो है Taurus के साइन में है, तो Taurus से और किस किस साइन को वो इन्फ्लुएंस करेगा? वो इन्फ्लुएंस करेगा, क्योंकि ट्राइन में क्या क्या आएगा, वर्गो और कैप्रिकॉर्न, तो इनके ऊपर तो उसका डायरेक्ट इन्फ्लुएंस है। यानी आपकी कुंडली में Taurus का साइन वर्गो का साइन और कैप्रिकॉर्न का साइन, है ना, ये जहां कहीं भी आ रहा है Jupiter इनको एक्टिवेट कर रहा है। ठीक, कुछ एग्जांपल देंगे तो समझ में आ जाएगा कि एक्टिवेट करने का मतलब क्या है। तो पहले तो इनको लिख लीजिए, टू सिक्स टेन, ये एक्टिवेटेड रहेंगे जब तक Jupiter Taurus में है। उसके बाद Jupiter अगर Taurus में है तो वहां से कैंसर का साइन भी एक्टिवेटेड रहेगा, वहां से लीब्रा का साइन भी एक्टिवेटेड रहेगा, है ना। कैंसर का साइन एक्टिवेटेड रहेगा, लीब्रा का साइन एक्टिवेटेड रहेगा और कैप्रिकॉर्न तो एनीवेज एक्टिवेटेड है ही। तो क्या क्या हमने कहा, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Libra, और Jupiter का सेवेंथ एस्पेक्ट को कहाँ पे जाएगा, स्कॉर्पियो। तो ये सारे Signs जो हैं इसको Jupiter एक्टिवेट करेगा। अब हो सकता है कि आप
Sir why cancer? Sir cancer why?
आगे बताएंगे मैडम, अभी बाद में बता दूंगा, हाँ आखिरी में बता दूंगा कैंसर, लीब्रा, और मैं आपको पहले सिखा चुका हूँ मैडम।
Thank you.
तो अगर Jupiter जो है, किसको मैंने कहा किसको एक्टिवेट कर रहा है, Taurus को, कैंसर को, वर्गो को, कैप्रिकॉर्न को, लीब्रा को और स्कॉर्पियो को, ये सारे Signs को जो है वो एक्टिवेट कर रहा है आपकी कुंडली में। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ये साल भर के अंदर अगर इन Houses से रिलेटेड आप कोई रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अच्छा या बुरा, और जो आपकी दशा चल रही है वो भी इसको सपोर्ट कर रहा है, तो वो इवेंट जो है वो Jupiter करवा देगा। पॉजिटिव रिजल्ट्स होने के चांसेस थोड़े ज़्यादा हैं, जैसे मैंने कहा कि Jupiter टिपिकली जो है वो पॉजिटिव रिजल्ट देना चाहता है। ठीक, अब इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर एक एक ascendant के हिसाब से बात करेंगे। ये एग्जाम्पल लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। मान लीजिए कि कोई कैंसर ascendant है, ठीक, तो कैंसर ascendant के लिए इस transit के हिसाब से क्या क्या एक्टिव है इस टाइम में? कैंसर का साइन एक्टिव है,
Seven Libra house.
Libra, Libra यानी कि फोर्थ हाउस एक्टिव है, उसका एलेवेंथ हाउस एक्टिव है क्योंकि Jupiter खुद ही Taurus में है, तो सेकेंड हाउस एक्टिव है, फर्स्ट हाउस एक्टिव है, सेवेंथ हाउस एक्टिव है, सॉरी एलेवेंथ हाउस एक्टिव है, फर्स्ट हाउस एक्टिव है, सेवेंथ हाउस एक्टिव है, सेवेंथ भी एक्टिव है, फोर्थ भी एक्टिव है, राइट।
Fourth house. हाँ।
अब अगर मान लीजिए मुझे प्रिडिक्शन देना है इस इंसान को, तो मैं क्या बोलूंगा, और अगर मान लीजिए सामने से ही वो मेरे पास आए और पूछे कि मैं ना प्रॉपर्टी में, या मैं कोई प्रॉपर्टी खरीदने की सोच रहा हूँ, राइट, फोर्थ एक्टिव है,
Yes sir.
एलेवेंथ एक्टिव है, इच्छा पूर्ति का फोर्थ एक्टिव है। अब दशा भी मान लीजिए इसकी चल रही हो किसकी, फोर्थ की, तो मैं क्या कहूँगा, भाई कर सकते हो, है ना।
तो बेसिकली आप लोग कई बार कहते थे ना कि सर प्रेडिक्शन कैसे करें, तो प्रेडिक्शन आपको ऐसे ही करना होता है कि फोर्थ हाउस एक्टिव है, फोर्थ हाउस प्रॉपर्टी का हाउस होता है, है ना, वहाँ पे वो उसको Jupiter एक्टिव करके रख रहा है, ठीक। एलेवेंथ हाउस में Jupiter खुद ही बैठा हुआ है, इच्छा पूर्ति का है, उसको भी Jupiter एक्टिव कर रहा है। लग्न उसका एक्टिव है, लग्न एक्टिव होना जरूरी है, राइट, क्योंकि उसको खुद को इवेंट करना है। और जो लग्न जिसको एक्टिव कर रहा है वो एनीवेज प्रॉपर्टी का साइन है, कैंसर, राइट। तो Jupiter इन सबको अगर हम मिलाएं तो उसको अगर प्रॉपर्टी ले रहा, लेने की सोच रहा है, और जो उसकी दशा भी चल रही है वो भी फोर्थ से रिलेटेड अगर चल रही हो तो फिर वो प्रॉपर्टी जो है ले सकता है, या कार जो है वो ले सकता है, या मदर से रिलेटेड कोई इवेंट जो है वो हो सकता है। हो सकता है या नहीं हो सकता है,
Yes sir.
है ना।
हो सकता है।
अब देखिए इसमें और भी आप चीजों को जोड़ सकते हैं। अब उस फोर्थ हाउस में यानी कि लिब्रा के साइन में इस इंसान के लिए सपोज करिए सेकंड और ट्वेल्थ का लॉर्ड बैठा हो, सेकंड का लॉर्ड और ट्वेल्थ का लॉर्ड बैठा हो, राइट। या पहले एक एग्जांपल लेते हैं जहां पर कि सिर्फ ट्वेल्थ का लॉर्ड बैठा हो, तो भी आप कह सकते हैं कि हाँ ये कर सकता है, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस एनीवेज अब घर लेना तो खर्च करना पड़ेगा ना, तो twelfth is actually the house of investment, जहां से आप अपना पैसा खर्च करके कुछ लेते हैं, ठीक है। दूसरा ये समझिए कि अगर यहाँ सिक्स्थ का लॉर्ड बैठा होता तो आप क्या कहते हैं कि हाँ घर तो ले लोगे लेकिन शायद लोन लेना पड़ेगा तुमको उसके लिए, ठीक है। अगर सेकंड का ही लॉर्ड बैठा होता तो आप कह सकते हैं कि हाँ खुद का पैसा लगा करके, है ना, आप ले, ले सकते हो। सेकंड के लिए भी आप उसी तरीके से बोल सकते हो। ट्वेल्थ अगर होगा तो बहुत हेवी इन्वेस्टमेंट करके जो है आप घर ले सकते हो, क्योंकि Jupiter जो है उस साइन को अभी इन द करंट सिचुएशन उसको एक्टिवेट करके रखा हुआ है। ये बात समझ में आई? ये बस एग्जाम्पल
Yes.
Yes sir.
देने के लिए था।
Yes sir, yes sir.
इंडिविजुअली एक एक ascendant के लिए इसी तरीके से हम डिस्कस करेंगे। बट एक बात याद रखिएगा, जो दशा है, दशा शुड ऑल्सो सपोर्ट कि वो फोर्थ का दशा जो है वो एक्टिव हो, राइट। फोर्थ होना एक्टिव होना जरूरी है। या फिर थोड़ा और डीप में अगर आपको जाना है तो आप डी फोर में चले जाइएगा, बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन अगर कर सकते हैं उसका किसी तरीके से करके डी फोर में चले जाइएगा, और वहां पे भी देखिएगा कि जो दशा, जिस प्लेनेट का दशा चल रहा है वो उसको सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। ये समझ में आया? ये समझना जरूरी है, है ना, ये बेसिक प्रिंसिपल है।
Yes sir.
इसके बाद अगर ये समझ में अपने को आ जाता है तो किसी भी ascendant के लिए ना आप खुद से दुनिया भर की जितनी आपको कहानियां बनानी है आप बना सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़े,
Yes sir.
Yes.
ठीक है।
Yes sir.
अब आ जाते हैं सबसे पहला ascendant क्या है, Aries ascendant. तो Aries ascendant के लिए Jupiter का transit अगर Taurus में हो रहा है तो कौन कौन सा हाउस एक्टिव है? सेकंड हाउस एक्टिव है क्योंकि Jupiter खुद ही Taurus में है, है ना।
Yes sir.
फोर्थ हाउस एक्टिव हो रहा है क्योंकि वो कैंसर को भी इन्फ्लुएंस करेगा, ठीक। सेवेंथ हाउस भी एक्टिव है क्योंकि लिब्रा को भी मैंने कहा है इन्फ्लुएंस करेगा, वो आखिरी में बता दूंगा कि लिब्रा को कैसे इन्फ्लुएंस कर रहा है, ठीक।
Yes.
सही है ना?
Yes sir.
Yes sir.
उस, उसके बाद और किसको एक्टिवेट करेगा वो?
Eighth house.
एट्थ हाउस को, क्योंकि वो वहां से एस्पेक्ट करेगा सेकंड से एट्थ को। और किसको इन्फ्लुएंस करेगा? टेंथ हाउस को, राइट?
Tenth house.
Twelfth house.
और किसको?
Tenth.
टेंथ को तो करेगा ही, और किसी को करेगा?
Twelfth twelfth.
ट्वेल्थ को क्यों करेगा?
Sir Aries ascendant है ना?
हाँ, Aries ascendant के लिए ट्वेल्थ तो पाइसिस का साइन है।
Sir Virgo
तो पाइसेस का खुद का।
वर्गो सिक्स्थ हाउस को करेगा।
six house.
Sixth house.
हम्म, तो अब देखिए, अब मुझे कहानी बनानी है, राइट? कहानी कैसे बनानी है कि क्या क्या हाउसेज एक्टिव हो रहे हैं, उसके हिसाब से मैं देखूंगा कॉम्बिनेशन क्या क्या बन रहे हैं। तो सेकंड एक्टिव है, सिक्स्थ एक्टिव है, टेंथ एक्टिव है। ये बंदा आपके पास आता है कि भाई मैं बहुत दिनों से जॉब के लिए ढूंढ रहा हूँ, मुझे जॉब मिलेगा क्या? तो आप क्या बोलेंगे? हाँ बिल्कुल मिलेगा। मिलेगा या नहीं मिलेगा?
Yes sir.
ठीक है, सेकंड हाउस में ना इनकम भी बढ़ा देगा उसका, राइट? तो करियर के लिए अच्छा होगा या नहीं होगा?
यस सर सिक्स
अच्छा होगा, अच्छा बिल्कुल अच्छा होगा, ठीक। ये इंसान आपके पास आए, ये पूछे कि मैं ना अ, मेरी शादी होगी या नहीं होगी, राइट? मैंने क्या कहा, लिब्रा का साइन भी एक्टिव करेगा। तो अगर ये लिब्रा के साइन को एक्टिव कर रहा है, Jupiter खुद सेकंड हाउस यानी कि परिवार का जो साइन होता है, परिवार में वृद्धि का जो साइन होता है उसमें है। अगर ये इंसान शादी के लिए देख रहा है, सोच रहा है, दशा भी सपोर्टिव है, तो क्या इसकी शादी हो सकती है या नहीं हो सकती है?
Yes sir.
हो सकती है। अब अगर मान लीजिए कि ये इंसान जो है, आ, क्या इसको लोन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए? सिक्स्थ हाउस एक्टिव है, लेकिन क्या लोन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए?
लेना चाहिए सर, लेना
लेना चाहिए।
नहीं लेना चाहिए।
चाहिए।
एक बात याद रखिए, मैंने क्या कहा कि Jupiter जो भी घर है उसके सिग्निफिकेशन को बढ़ाने की कोशिश करेगा।
नहीं
तो अगर आप इस टाइम में लोन लेंगे ना, अनलेस की बहुत ज़्यादा मजबूरी हो, जब भी Jupiter आपके सिक्स्थ हाउस को एक्टिव करे या सिक्स्थ लॉर्ड को एक्टिव करे, अनलेस आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, आप लोन मत लीजिएगा, ठीक है? क्योंकि वो चुकाने में आपकी बैंड बच जाएगी। या अगर लोन लेना भी है तो किसी बहुत भरोसे वाले आदमी से लीजिए, जिसको कि मतलब किसी अपने फ्रेंड से ले लीजिए। एटलीस्ट चुकाने के लिए आपके पास एक ऐसा रहेगा कि फिक्स्ड ईएमआई नहीं है आपके पास, नहीं तो वो लोन चुकाने के लिए आप एक और लोन लेंगे। क्योंकि देखिए Jupiter जहां कहीं भी है उसके सिग्निफिकेशन को बहुत बढ़ाएगा। कई बार हम क्या सोचते हैं कि अच्छा प्लेनेट है तो सिर्फ अच्छा ही करेगा, राइट? बट उसका काम क्या है, वो तो बढ़ाएगा, मतलब उस हाउस के सिग्निफिकेशन को जो है वो बढ़ाएगा। अब इसका ये नहीं लगा दीजिएगा कि Jupiter अगर लिब्रा को देख रहा है तो चार शादी करवा देगा, you know things don't work that way, है ना? तो Aries ascendant के लिए क्या क्या हो गया, सेकंड हाउस एक्टिव है तो खाने पीने से रिलेटेड थोड़ा ध्यान रखिएगा, राइट? इंसान इन जनरल उसको ना मतलब अच्छा बोलना शुरू करने का सो, सोचेगा, वो उसका इनकम बढ़ेगा क्योंकि सेकंड हाउस एक्टिव है उसका। फोर्थ भी एक्टिव है, तो अगर वो भी सोच रहा है कि मैं कोई व्हीकल लूँ या कुछ लूँ या घर घर के लिए मुझे कोई इन्वेस्टमेंट करना है, तो उस तरह की चीज़ें भी जो है वो सोच सकता है, ठीक है।
सिक्स्थ हाउस एक्टिव है, जैसा मैंने कहा कि टिपिकली Jupiter अगर सिक्स्थ हाउस को एक्टिव करेगा ना तो वो आपको जॉब दे सकता है, ठीक। वो अगर आप सर्विस शुरू करना चाहते हैं, अपना करियर शुरू करना चाहते हैं, तो this is a good time. Aries के लिए मोर सो बिकॉज सैटर्न कहाँ पे है उनके लिए, एलेवेंथ हाउस में है, है ना। सैटर्न अभी कहाँ पे है, एक्वेरियस के साइन में है, तो टेंथ का लॉर्ड एलेवेंथ हाउस में है, तो उस वजह से जॉब के लिए Aries ascendant के लिए ये जो टाइम होगा ये बहुत ही अच्छा टाइम होगा, है ना। ये समझ में आया यहाँ तक?
तो जैसे आपने कहा था कि Jupiter जहाँ जाता है वहाँ पे प्रेशर क्रिएट करता है, because it is a heavy planet even if it is. तो आपने जैसे Taurus के साइन से हमने जो कोरिलेट किया कि it's a sign of resources and food, तो um, आप कह रहे थे कि it bring stability, but clearly Saturn और Jupiter का प्रेशर अलग है, क्योंकि स्कार्सिटी भी मतलब रिसोर्स पे प्रेशर भी हो सकते हैं वर्ल्ड वाइड, जैसे अगर हम मंडेन लेवल पे अगर सोचें। और मैं सिमिलरली सोच रही थी जैसे if if it transits on someone's moon, does it sort of create, जैसे शनि अम, साढ़े साती, अ, जब शनि मून के अराउंड transit कर रहा होता है तो हम साढ़े साती कहते हैं, बट ऐसा कुछ Jupiter का इफेक्ट होता है on on transit on say someone's moon?
I have seen people in situations जहाँ पर कि वो साइकोलॉजिकली खुद को इतना खोखला पाते हैं इस टाइम में जब Jupiter मून के ऊपर जाए तो, क्योंकि उनको समझ ही नहीं होता, होता है कि मैं करूँ क्या, क्योंकि आपको मेंटली इतना प्रेशर फील होगा, इतना प्रेशर फील होगा, sometimes even for no reason, है ना, क्योंकि वो आपको अंदर से चेंज करने की कोशिश करता है। जो आपने सैटर्न के लिए बोला, same thing is applicable for Jupiter also, अगर वो मून के ऊपर जा रहा है। See, and I am not talking about कि अल्टीमेटली रिजल्ट कैसा आएगा, रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छा आ सकता है, है ना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्रेशर नहीं देगा, बहुत प्रेशर देगा, बहुत ज़्यादा।
hmm. हम्म।
आप ये भी समझ लीजिए कि इन मेनी केसेस रात को सोना भी जो है उसमें भी बहुत डिफिकल्टी हो सकती है कि नींद ही नहीं आ रही है, है ना, हमेशा इंसान परेशान है, कहीं भी जाए खुशी ही नहीं मिल रही है, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, वो Jupiter भी करवा सकता है, क्योंकि वो अल्टीमेटली क्या है, आपको चर्न करके आपको एक अच्छे रास्ते पे, क्योंकि देखिए ये जो transit होते हैं ना, सैटर्न का ढाई तीन साल का लगभग, Jupiter का एक साल का, अब वो Taurus के साइन में बारह साल के बाद आएगा, राइट।
हाँ, या, हम्म, ओके,
तो वो इस टाइम में जो भी चेंजेस करने की कोशिश करेगा वो आपको बारह साल के लिए सेट करके जाता है वहाँ पे।
राइट,
तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं लाइफ में।
Okay, thank you.
So, so do people like uh, turn towards spirituality in this? जो अभी एग्जांपल आप दे रहे थे,
नॉट नेसेसरी, अगेन सी, आपको क्या होगा कि अगर कुंडली में कॉम्बिनेशन है उसका तो आप जाएंगे उस चीज़ के तरफ, नहीं है तो नहीं जाएंगे, लेकिन कुछ ना कुछ हेल्प तो आप सीख करेंगे ही करेंगे।
इट्स इट, मतलब आप कहना चाह रहे हैं it's like an existential crisis kind of thing, वो प्रेशर जो आए।
हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, हाँ, हाँ, कि मतलब क्योंकि देखिए अच्छा ग्रह है। अब, अब अभी आप थोड़ा ये स्पिरिचुअल या फिलोसफिकल बात आप इसको बोल सकते हैं, लेकिन वो ग्रह का काम है आपको इवॉल्व कराना, तो वो आपको उसी दिशा में लेकर के जाएगा। तो आप इवॉल्व हम तभी करते हैं ना जब हम अपने, अ, एग्जिस्टेंस को क्वेश्चन करते हैं। जब हम सोचते हैं कि भाई ये जो चल रहा है ये सही है, क्या कर रहा हूँ, नहीं कर रहा हूँ, क्या करना चाहिए, आगे लाइफ में कैसे बढ़ूँ, तो ये जो तीन ग्रह मैंने आपको बताए, शनि, राहु और Jupiter, ये आपको उस दिशा में लेकर के जाते हैं। तीनों का तरीका जो है वो अलग अलग है। राहु बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंस करवाएगा, ठीक है, उससे उस हिसाब से लेकर के जाएगा। श- शनि बहुत ज़्यादा तकलीफ दे करके, मतलब फिजिकल लेवल पे आपको तकलीफ देगा वो, राइट। Jupiter जो है वो मेंटली आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर में फील करवाएगा, और उस हिसाब से जो है आप उस दिशा में जाएंगे, ठीक है। मतलब Jupiter का transit ऑन मून या फर्स्ट हाउस, उसको निगेटिवली मत लीजिएगा, वो अच्छा दे करके जा सकता है डिपेंडिंग की कुंडली कंडीशन कैसा है, but the intent is good only, ठीक।
Yes, thank you sir.
Taurus पे चलें।
Sir, uh, when you said that there are so many houses that are being activated, so for instance Aries में ही आपने बोला सेकंड हाउस हो रहा है, फोर्थ हाउस हो रहा है, सिक्स्थ हाउस हो रहा है।
सेकेंड, फोर्थ, सेवेंथ, एट्थ, टेंथ।
हाँ, तो सर, तो कोई भी प्रेडिक्शन के लिए it's not necessary कि हमें सबको कंबाइन करना पड़े, लाइक सब।
जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है।
हाँ, तो सर,
जैसे देखिए ए- एक चीज मैं बता, हाँ एक चीज मैं बताना भूल गया। अब कोई भी देखिए, एक हाउस के एक्टिव होने से ना कभी कोई रिजल्ट होता नहीं है, फ्रैंकली स्पीकिंग, ठीक है। मान लीजिए सेवेंथ भी एक्टिव है, सेकंड भी एक्टिव है, तो मैंने कहा मैरिज हो सकता है। सिक्स्थ भी एक्टिव है, सेकंड भी एक्टिव है, टेंथ भी एक्टिव है, तो जॉब हो सकता है, ठीक है। तो वो हमको देखना पड़ेगा कि सिर्फ सिक्स्थ एक्टिव है तो ऐसा नहीं कि जॉब नहीं मिल सकता है, बट अगर मान लीजिए तीन हाउस जो जॉब से रिलेटेड है वो एक साथ एक्टिव हो रहे हैं, तो फिर तो मैं खुल के बोल सकता हूँ ना कि हाँ भाई जॉब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा लग रहे हैं मुझे। वहाँ पे अब Jupiter, ये Taurus, वर्गो और कैप्रिकॉन, ये तीनों एक्टिव है मान लीजिए, और Jupiter जो है मरकरी को देख भी ले, मतलब उन इन तीनों Signs में किसी एक साइन में वो Aries ascendant के लिए मरकरी भी आपको मिल जाए, राइट, मरकरी सिक्स्थ का लॉर्ड है, या वीनस मिल जाए तो और चांसेस बढ़ गए, या वहाँ सैटर्न इन तीनों किसी साइन में हो तो चांसेस और बढ़ गए, क्योंकि हाउस भी एक्टिवेट कर रहा है, प्लैनेट को भी एक्टिवेट कर रहा है, ठीक। तो आपको जितने ज़्यादा जो है कंडीशंस उस पर्टिकुलर इवेंट के मिल रहे हैं, इवेंट के होने के चांसेस जो हैं वो उतने ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। या आत्मकारक को देख ले, आत्मकारक जो है इसी Aries ascendant के लिए सेकंड में, सिक्स्थ में या टेंथ में आपको मिल जाए तो इवन मोर सो, राइट। तो वो जो हम मल्टीपल हाउसेस को कंबाइन करते हैं वो इसी वजह से करते हैं, है ना। उसके अलावा एक और चीज़ याद रखिए कि Jupiter अब Aries ascendant के लिए जो है वो किसका लॉर्ड है? नाइन्थ का लॉर्ड है, ट्वेल्थ का लॉर्ड है। Jupiter की खुद की भी तो एक लॉर्डशिप है ना।
ये सर।
तो ये एक तरीके से आप कह सकते हैं ये Jupiter जो है ये नाइन्थ हाउस का एजेंट है। और वो नाइन्थ हाउस का एजेंट जो है किस हाउस का रिजल्ट दिलवाने की कोशिश करेगा? सेकंड का, सिक्स्थ का, टेंथ का। एक ही एग्जांपल दूंगा, बाकी आप थोड़ा खुद से दिमाग लगाइए। अगर नाइन्थ का कॉम्बिनेशन सेकंड से बन रहा है, राइट, तो पैसे के लिए अच्छा होगा।
जी सर।
मतलब आप, बहुत कुछ हो सकता है इवेंट्स, क्योंकि आपको हो सकता है कंपनी से ग्रेजुटी मिल जाए, ठीक है, बॉस खुश होकर के बोनस दे दे, राइट, गवर्नमेंट में कुछ पैसा फंसा हुआ था वो आपका निकल करके आ जाए, फादर से कुछ पैसा मिल सकता है, राइट। आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे थे, यूपीएससी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, Aries ascendant है क्योंकि नाइन्थ का लॉर्ड जो है सेकंड के साथ कॉम्बिनेशन बना रहा है, वो हो सकता है, राइट। टेंथ का जो लॉर्ड है वो एनीवेज एलेवेंथ हाउस में है। तो बहुत तरीके से आप इसको देख सकते हैं, राइट। बट अपना दिमाग खोल के रखिए और देखिए कि क्या क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है और उससे आपको चीज़ें बतानी है। समझ गए?
यस सर, मतलब एक कुड बी थोड़ा सा कॉन्ट्ररी जाके एक ऐसा नेगेटिव एस्पेक्ट भी हो सकता है, फोर्थ और सिक्स्थ एक्टिवेट हो रहा है तो अगर मैं इन दोनों हाउसेस को देखूं तो बोल सकता हूँ प्रॉपर्टी के कारण you can land into dispute.
हाँ। Possible, अगर मान लीजिए क्योंकि वहां राहु भी उसको देख रहा है,
हाँ, और Jupiter अगर एफ्लिक्टेड हो आपका तो।
Jupiter एफ्लिक्टेड नहीं हो, कुंडली के अंदर फोर्थ का कॉम्बिनेशन ऑलरेडी सिक्स के साथ बना हुआ हो, राइट, या लिटिगेशन के कॉम्बिनेशन आपको कुंडली के अंदर मिले तो आप ऐसा बिल्कुल बोल सकते हैं।
ओके. Okay fine sir, या थैंक्स.
ठीक। बट एक बात और याद रखिए कि फोर्थ का सिक्स के साथ अगर कॉम्बिनेशन बन रहा है तो आप ये भी कह सकते हैं कि भाई हो सकता है कि तुम प्रॉपर्टी जो है लोन लेकर के लोगे,
Correct correct.
या, या कार के लिए लोन लोगे, व्हीकल के लिए लोन लोगे, है ना।
जी सर.
ये समझ में आ गया सबको? क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। देखिए बाकी तो आप प्रेडिक्शन आपको खुद से कर, कर ही लेंगे, एकदम ध्यान से कहीं खाली बैठिए चुपचाप किसी की भी, पर पहले उसमें कोई प्लेनेट मत डालिए। देखिए कि Taurus ascendant है, Taurus ascendant के लिए अब कौन कौन सा हाउस एक्टिव होगा? फर्स्ट हाउस एक्टिव है, फर्स्ट एक्टिव है, सेवेंथ एक्टिव है, थर्ड एक्टिव है।
Yes sir.
क्यों? क्योंकि कैंसर का साइन एक्टिव है तो थर्ड एक्टिव हो गया, Taurus में ही है तो फर्स्ट हाउस एक्टिव हो गया, सिक्स्थ हाउस एक्टिव है क्योंकि वो अपने साथ साथ किसको एक्टिव कर रहा है?
Third active. Libra.
Libra को भी। फिफ्थ हाउस भी एक्टिव है, सेवेंथ हाउस को भी एक्टिव कर रहा है, फिफ्थ सिक्स सेवन तीनों एक साथ एक्टिव हो रहा है। देखिए बहुत इंटरेस्टिंग होगा ये, ठीक है। और किसको एक्टिव कर रहा है? नाइन्थ हाउस को कर रहा है ना,
कहाँ नाइन टेन कैप्रिकॉन।
हाँ तो कर रहा है। तो कौन कौन सा हाउस एक्टिव हो गया Taurus के लिए? First house, third house, fifth, sixth, seventh और टेंथ, सॉरी नाइन्थ, राइट। अब एक बात बताइए कि इस बंदे के लिए अगर मुझे या बंदी के लिए अगर मुझे प्रिडिक्शन देना हो और मुझे दिखे कि इसका सिक्स्थ हाउस एक्टिव है दशा के हिसाब से भी, राशि में भी और नवांश में भी, तो ब्रेकअप होगा या रिलेशनशिप होगा?
ब्रेकअप लग रहा है सर।
ठीक है। और अगर मान लीजिए कि इसका जो है नवांश कुंडली में कोई ऐसे ग्रह की दशा चल रही हो जो नवांश कुंडली में फर्स्ट हाउस में हो, फिफ्थ हाउस में हो, सेवेंथ में हो, नाइन्थ में हो, या इन हाउसेस के साथ कॉम्बिनेशन बना करके बैठा हो, या नवांश में एग्जॉल्टेड होकर के बैठा हो, राइट, तो मैं क्या बोलूँगा भाई तुम्हारा झगड़ा वगैरह होगा भले ही, लेकिन तुम्हारी शादी हो सकती है, राइट, हो सकती है कि नहीं हो सकती है,
हो सकती है सर।
है ना। तो आपको अभी मैंने क्या किया, मैंने देखा कि सेवेंथ एक्टिव है दशा के हिसाब से, तो सेवेंथ का रिजल्ट देगा। सिक्स्थ, मान लीजिए नवांश कुंडली में वही जो कोई दशा चल रही हो अगर इंसान की जिसमें कि सिक्स्थ, एट्थ या ट्वेल्थ में वो प्लैनेट बैठा हो या उनके साथ कॉम्बिनेशन में बैठा हो, तो क्या होगा, ब्रेकअप होगा, क्योंकि फिफ्थ भी, फिफ्थ सिक्स्थ सेवन तीनों एक्टिव, फिफ्थ सिक्स सेवन तीनों ही एक्टिव हैं, राइट। तो प्यार भी हो सकता है, ब्रेकअप भी हो सकता है, शादी भी हो सकती है, तलाक भी हो सकता है, राइट। अब वो होगा या नहीं होगा वो दशा पे डिपेंड करेगा।
समझ रहे हैं आप? लेकिन दशा अगर नहीं भी हो तो भी एक बात मान के चलिए कि छोटा मोटा झगड़ा तो होगा ही होगा, समझ रहे हैं? क्योंकि एक और बात याद रखिए कि हम लोग कई बार बात करते हैं कि फ्री विल है या डेस्टाइंड है, राइट? अब मैरिज तो डेस्टाइंड है, लेकिन मैरिज के अंदर झगड़ा जो है वो फ्री विल है। क्यों? क्योंकि वो सिक्स्थ हाउस जो होता है, कई बार आपको लोग बोलते होंगे सर कि ऐसा क्यों है कि जो इंडिया में तलाक कम होते हैं, यूरोप में या यूएस में तलाक क्यों ज़्यादा होते हैं? कभी सोचा है इस बारे में?
सर ऐसे तो मैं इकोनॉमिकली रीजन बोलूंगा।
अरे इकोनॉमिक रीजन तलाक का कैसे होगा भाई? मतलब हो सकता है कल्चरली आप बोल
यूएस इंडिपेंडेंस, फीमेल ज्यादा इंडिपेंडेंट होती है इकोनॉमिकली, डिपेंडेंट नहीं होती मेल पार्टनर।
हैं, ठीक है, लेकिन एक चीज़ समझिए कि सिक्स्थ हाउस जो है ना, थ्री सिक्स टेन इलेवन है ना, ये आपके हाथ में है, आप जो चाहें इसमें करिए, आपका कर्म है वो, है ना। देखिए वन फोर सेवन टेन, वो वीडियो के अंदर सर ने भी बोल वही बोला था, वन फोर सेवन टेन जो है वो फिक्स्ड है, आपको भगवान ने दिया है, बस वो केंद्र में ग्रह मिला है, जो उसका रिजल्ट आना है आना है। आप छोटा मोटा रेमेडी करिए, बहुत लंबे टाइम के बाद आपको जा करके उसका रिजल्ट आएगा। आप साधना करिए, बहुत लंबे टाइम बाद जाकर के रिजल्ट आएगा। थ्री सिक्स टेन इलेवन आपके ऊपर है भाई। आज अगर मान लीजिए हम लोग डिसाइड करें, मैं और नरेंद्र जी हम दोनों बैंगलोर में रहते हैं, कि हमको आज मिलना है, राइट, तो हमारे ऊपर डिपेंडेंट है ना कि हम, मैं निकलूँ अपने घर से, उनके घर पे जा करके मैं मिल सकता हूँ। छठा, छठा घर जो है, मान लीजिए उसका कुछ सिग्निफिकेशंस है जो आप बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। अगर आप अपना डाइट बराबर रखिएगा तो आप बीमारी से भी खुद को बचा सकते हैं, ठीक। अगर आप अपना खर्च कंट्रोल में रखिएगा तो आप अपने आप को लोन से बचा सकते हैं। तलाक लेना है या नहीं लेना है वो, वो अगेन आपके ऊपर डिपेंडेंट है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ तलाक लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर कोई अब्यूजिव रिलेशनशिप में है, कोई ऐसा रिलेशनशिप में है जहाँ पर कि आपका कोई प्रोग्रेस नहीं हो रहा है, है ना, एकदम टॉक्सिक रिलेशनशिप है, तो बिल्कुल तलाक लेना चाहिए, क्योंकि अभी जो करंट कल्चर है वो वैसा है, राइट। लेकिन वो फ्री विल है उसमें, उसमें ऐसा हम नहीं कह सकते कि फ्री विल नहीं है, है ना। तो सिक्स्थ हाउस अगर एक्टिव है, मुद्दे पे आते हैं, सिक्स्थ हाउस अगर एक्टिव है तो रिलेशनशिप के अंदर वो झगड़ा तो करवाएगा, फिर वो जरूरी नहीं है कि तलाक हो, है ना। कॉम्बिनेशन नहीं है कुंडली में तलाक के तो नहीं होगा तलाक, या सेपरेशन जो है वो नहीं होगा, है ना। या हो सकता है कि जॉब की वजह से पति पत्नी जो है वो थोड़े टाइम के लिए एक दूसरे से दूर रहें, है ना, क्योंकि सिक्स्थ हाउस किस चीज़ का हाउस है, जॉब का हाउस है, समझ रहे हैं आप। क्योंकि सिक्स्थ एक्टिव है तो, तो थोड़े टाइम के लिए झगड़ा करवा सकता है, सेपरेशन करवा सकता है, कुछ करवा सकता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो परमानेंट सेपरेशन हो। It can be something which is very temporary. समझ में आया?
Yes sir.
लेकिन उस पर बहुत ज़्यादा मेलिफिक का इन्फ्लुएंस हो तो फिर हमको सावधान रहना चाहिए, है ना। एक नवांश का प्रिंसिपल बताता हूँ, ये अप्लाई करिएगा। आपका नवांश का जो भी सेवेंथ लॉर्ड है, सॉरी राशि कुंडली का जो भी सेवेंथ लॉर्ड है, वो नवांश कुंडली में अगर बढ़िया जाकर के बैठा है और सिक्स्थ एट्थ और ट्वेल्थ के लॉर्ड के साथ कॉम्बिनेशन नहीं बना रहा है, तो टिपिकली देखिएगा कि वो अच्छा मैरिज देगा।
राशि कुंडली का जो सेवेंथ लॉर्ड है वो नवांश में अच्छा बैठा। अब अच्छा बैठा का मतलब क्या, फर्स्ट हाउस में बैठा हो, फिफ्थ में बैठा हो, सेवेंथ में बैठा हो, नाइन्थ में बैठा हो, टेंथ में बैठा हो, तो वो रिलेशनशिप के लिए अच्छा करेगा। अगर वो जाकर के बैठा वहाँ सिक्स एट ट्वेल्थ में तो थोड़ा गड़बड़ कर सकता है, कोई बेनिफिक इन्फ्लुएंस है तो वो बचा लेगा, सिक्स एट ट्वेल्थ में है तो वो गड़बड़ करेगा। ठीक, इसके बहुत सारे प्रिंसिपल हैं, लेकिन इसको थोड़ा अप्लाई करिएगा, सोचिएगा इसके बारे में। ठीक है, ये समझ में आया? फिर आ जाते हैं Taurus के ऊपर।
Yes sir.
Taurus के लिए क्या क्या एक्टिव है? फर्स्ट हाउस एक्टिव है। अब Jupiter क्या है Taurus ascendant के लिए? Jupiter Taurus ascendant के लिए एट्थ का लॉर्ड है। एट्थ का लॉर्ड कहाँ पे गया? फर्स्ट हाउस में। तो इस इंसान को वो जो प्रेशर की हम बात कर रहे थे, इसको प्रेशर फील होगा बेचारे को, होगा या नहीं होगा?
होगा।
तो इसको हम क्या बोलेंगे? वो जो आनंद जी ने शायद क्वेश्चन पूछा था कि भाई ये स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाएगा, हम इसको बोलेंगे भाई बिल्कुल जाओ, है ना, वो आपको बचाएगा। ये अच्छा टाइम है आपके लिए स्पिरिचुअलिटी में जाने के लिए, astrology सीखने के लिए, किसी भी फॉर्म ऑफ अकल्ट सीखने के लिए, मेडिटेशन करने के लिए। लाइफ में मेजर एक ना, आप अपना पूरा सोचने का जो आपका नजरिया है वो आप बदल सकते हैं, क्योंकि एट्थ का लॉर्ड इतना बढ़िया प्लेनेट Jupiter वो आपके लगन में आया है, वो कोशिश करेगा आपको अच्छा रिजल्ट दे करके जाए, तो आप उसे अच्छे रिजल्ट जो है वो ले लीजिए। समझ में आया?
जी सर।
ठीक है, आगे बढ़े Taurus के लिए। या कोई Taurus ascendant है, कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए, बट अपना कुंडली में मत पूछिएगा कि मेरा ये प्लेनेट है वहां पे ऐसे वैसे।
So you said eighth lord in first house, uh, but he is also the eleventh lord in first house, which is also very positive, right?
Yes, बिल्कुल, it is positive, but the reason I am taking the I mean I am giving more importance to Sagittarius, उसको ज़्यादा महत्व इसलिए दे रहा हूँ because उसका मूल त्रिकोण साइन है, तो उसका रिजल्ट तो वो देगा ही देगा।
Right. Correct.
आगे चलें। अब जेमिनाई ascendant के लिए, जेमिनाई ascendant के लिए क्या क्या एक्टिव है? ट्वेल्थ हाउस एक्टिव है, सेकेंड हाउस एक्टिव है, और क्या एक्टिव है? Fourth house, fifth house,
Fourth house.
Fifth, sixth,
fourth fifth और सिक्स्थ भी एक्टिव है,
eighth,
और क्या एक्टिव है?
eighth.
एट्थ हाउस है ना।
हम्म।
यानी कि जेमिनाई ascendant को जो है ट्वेल्थ हाउस से रिलेटेड रिजल्ट आ सकते हैं। सिक्स्थ हाउस भी एक्टिव है, यानी कि इनको सबसे पहले तो हेल्थ का ध्यान रखना चाहिए। इनको ये इंश्योर करना चाहिए कि आप हेल्थ पे थोड़ा ध्यान रखिए, या नहीं तो खुद ही जाकर के कुछ चेकअप वगैरह करा ली, करा लीजिए। जैसे मैंने कहा ना कि सिक्स्थ हाउस क्या है, वो उसमें फ्री विल है, है ना, तो थोड़ा बहुत चेकअप वगैरह करवा लीजिए। थोड़ा बहुत पैसा जो है आपका हेल्थ के ऊपर खर्च होगा ही होगा, नहीं कुछ तो मेडिसिन खरीद करके किसी को दान में दे दीजिए, है ना। क्यों? क्योंकि ट्वेल्थ और सिक्स जो है वो दोनों ही एक्टिव हैं इस टाइम में। ठीक, अब ट्वेल्थ भी एक्टिव है और सेकंड भी एक्टिव है, तो क्या होगा, जो कुछ एफडी वगैरह बना करके रखे थे या पैसा थोड़ा संभाल करके रखे थे वो खर्चा होगा। अब वो खर्चा किस चीज़ के ऊपर हो सकता है?
Foreign travel.
या हॉस्पिटल।
नहीं, फॉरेन ट्रैवल हो गया मतलब because you are saying twelfth house, लेकिन अगर आप देखिए तो फोर्थ हाउस भी एक्टिव है ना,
हाँ जी, हाँ जी, they can buy a house.
तो फोर्थ हाउस अगर एक्टिव है तो हाँ, तो अगर इनको भी घर खरीदने का सोच रहे हैं तो ये भी घर खरीद सकते हैं। अब कई बार क्या होता है ना कि हम सोचते हैं यार कि हर आदमी घर थोड़ी खरीदेगा, है ना। अरे दुनिया में कितने सारे जेमिनाई ascendant होंगे भाई, है ना, उसमें से कोई तो खरीदेगा, उसमें से बहुत सारे लोग खरीदेंगे, है ना। जिसकी दशा चलेगी, जिसके घर लाइफ में घर प्रॉमिस है वो खरीदेगा, जिसके लिए प्रॉमिस नहीं है वो नहीं खरीदेगा, है ना। नहीं तो हो सकता है कि प्रॉपर्टी में कुछ इन्वेस्टमेंट करे, है ना, कोई ज़मीन खरीदे। अगर मंगल बैठा हो चौथे घर में, है ना, या सेकंड हाउस में ही, जो प्रॉपर्टी का कारक होता है, तो और Jupiter उसको एक्टिवेट कर रहा है, तो इस चीज़ के होने की संभावना जो है वो बढ़ जाती है। इनके केस में और क्यों बढ़ती है? अभी राहु कहाँ है इनके? ट्वेल्थ हाउस में, तो राहु भी इनके फोर्थ हाउस को एक्टिव करेगा transit में, क्योंकि डायरेक्टली ऑपोजिट है, है ना।
Then,
मैडम प्लीज़ म्यूट पे रहिए प्लीज़। तो जेमिनाई ascendant के लिए सबसे पहले हमने क्या कहा कि इनको हेल्थ का ध्यान रखना चाहिए, इनको कोशिश करना चाहिए कि अगर हेल्थ के ऊपर थोड़ा बहुत पैसा खुद से अगर खर्च कर सकते हैं तो आप वो खर्च कर लीजिए। प्रॉपर्टी के अंदर जो है अगर आपका इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो वो कर लीजिए। खाने पीने पे ध्यान रखिएगा, नहीं तो सेकेंड हाउस अगर एक्टिव है तो वहाँ पे भी दिक्कत या परेशानी हो सकता है। फैमिली के अंदर झगड़ा भी हो सकता है, ठीक है, क्यों? क्योंकि सेकेंड और सिक्स अगर दोनों एक साथ एक्टिव हैं, है ना, तो फैमिली के अंदर जो है झगड़ा वगैरह भी जो है वो हो सकता है। ये समझ में आया?
Mm, yes sir.
sir, um,
Yes sir.
एक, एक और चीज़ बताता हूँ, अगर मान लीजिए कोई हायर एजुकेशन वगैरह के लिए फॉरेन जाने का सोच रहा है तो वो भी जा सकता है, है ना।
Yes sir.
अगर कुंडली में वो प्रॉमिस्ड है और दशा भी जो है उसको सपोर्टिव है तो वो डेफिनेटली जा सकता है, ठीक है।
तो बट नाइन्थ हाउस उसके लिए एक्टिव होना जरूरी नहीं है।
बट ट्वेल्थ है, twelfth will help and fifth active है,
twelfth है। okay.
Twelfth and fifth.
दोनों मिलकर के भी दे देते हैं।
ओके।
इन जनरल भी अगर मान लीजिए, इन जनरल भी अगर फिफ्थ और ट्वेल्थ का जो है कनेक्शन कुंडली में बनता है ना, तो भी इंसान जो है फॉरेन में जाकर के पढ़ाई करता है।
एंड आई ओके। एंड सर आपने कहा था जैसे property because fourth house is
property भी कह सकते हैं या फिर मतलब व्हीकल, फोर्थ हाउस के जो भी सिग्निफिकेशन है ना।
vehicle, yeah.
हाँ,
But uh, sir, Ketu is also transiting Virgo.
या
Um, and um, usually that denies, or do you do you see that as no? Okay, yes, I okay,
ऐसा नहीं, नो, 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 इतना बुरा नहीं है। एंड स्पेशली जो एक चीज़ मैं बोल देता हूँ, आपने एक क्वेश्चन पूछा ना कि नाइन्थ हाउस एक्टिव नहीं है, Jupiter के थ्रू एक्टिव नहीं है, बट सैटर्न उसको नाइन्थ हाउस को भी एक्टिव कर रहा है, बिकॉज सैटर्न, सैटर्न अभी इनके कहाँ पे transit कर रहा होगा, नाइन्थ हाउस है ना, तो नाइन्थ भी इनका एक्टिव है, राइट।
right. Aquarius, yeah, mm, mm, yeah,
बट ये बात याद रखिएगा, देखिए हम पॉसिबिलिटीज़ की बात कर रहे हैं, उसके बाद हमको दशा देखना पड़ेगा कि दशा किस चीज़ को सपोर्ट कर रहा है और किस चीज़ को सपोर्ट नहीं कर रहा है। कोई क्वेश्चन है आप लोग का?
right.
It's active?
Your voice is not audible, I mean if you are asking questions,
Fifth house is, why did you say it's active?
because sign of Libra is also active ना। For Gemini ascendant, sign of Libra falls in fifth house.
Scorpio.
See, remember one more thing, right? We are saying these houses are active. अगर इनमें से किसी हाउस का लॉर्ड भी इन Signs में हो, किन Signs में? Taurus में, कैंसर में, वर्गो में, लिब्रा में, स्कॉर्पियो में और कैप्रिकॉर्न में, राइट? तो इवेंट के होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसको प्लीज़ अप्लाई करिए, मतलब आपको एस्टॉनिशिंग रिजल्ट मिल सकते हैं इस चीज़ से, है ना। अब आगे बढ़े, आगे चलते हैं।
Yes sir.
हाँ आगे चलते हैं। तो अब आता है कौन सा? कैंसर। कैंसर के लिए कौन कौन सा है एक्टिव? एलेवेंथ एक्टिव है, fourth active, sorry S N first house active है, है ना, थर्ड हाउस एक्टिव है, third house,
Third house active है, थर्ड हाउस एक्टिव है।
Third and fourth,
fourth भी एक्टिव है, है ना,
Seven,
third fourth fifth,
third fourth fifth भी एक्टिव है,
Seventh.
Fifth भी एक्टिव है।
Eleven.
उसके बाद फर्स्ट, फोर्थ, Eleventh और थर्ड, ये सब एक्टिव है।
third.
तो फोर्थ अगर मान लीजिए एक्टिव है तो ये तो हम कह सकते हैं ना, फोर्थ और थर्ड दोनों एक्टिव है, तो घर लेकर के हो सकता है कि नए वाले घर में शिफ्ट भी हो जाए, राइट? Because third किसको दिखाता है? डिस्प्लेसमेंट को, है ना। और वो अगर एक्टिव है तो वो हो सकता है, राइट? तो प्रॉपर्टी लेकर के उसमें शिफ्ट होना, उसके चांसेस तो डेफिनेटली हैं। व्हीकल खरीदना है वो भी खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है वो भी जो है वो कर सकते हैं, है ना। तो हम कह सकते हैं मतलब मोटा मोटा तो देखने से लग रहा है कि कैंसर ascendant के लिए तो ये जो transit है वो अच्छा transit होगा, है ना, हो सकता है ना।
Yes sir.
और इनके लिए सेवेंथ एक्टिव है, सेवेंथ एक्टिव है और Fifth भी एक्टिव है, तो क्या अगर मान लीजिए किसी से प्यार व्यार है, उसको प्रपोज वपोज करना है तो क्या अच्छा टाइम कर देना चाहिए, ठीक।
Ten.
लेकिन दशा देख लीजिएगा, क्योंकि Jupiter है किसका लॉर्ड?
अच्छा है sir.
सिक्स्थ का लॉर्ड, है ना। तो सिक्स्थ का लॉर्ड अगर मान लीजिए सेवेंथ को एक्टिव कर रहा है तो वो झगड़ा भी करवा सकता है। लेकिन जैसे मैंने पहले बताया था कि नवांश में जो दशा चल रही हो वो नवांश के ठीक ठाक हाउस में बैठा हो तो फिर वो नहीं होगा, तो फिर वो रिलेशनशिप को बचाएगा, ठीक करेगा उसके लिए, है ना। ये समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
तो कैंसर ascendant के लिए तो मतलब मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा टाइम है। मतलब काफ़ी सारे कैंसर ascendant आपके आसपास आपको अगर होंगे उस एज में जहाँ पर कि वो प्रॉपर्टी या ज़मीन में इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो आप एक्चुअली देखिएगा कि in the next one year they will actually do it. Okay, अब आ जाते हैं लियो ascendant के ऊपर। चलें लियो ascendant के ऊपर।
Yes sir.
लियो के लिए क्या क्या हाउसेज एक्टिव हैं?
Tenth house, twelfth house,
Tenth, twelfth, second,
second, third, fourth.
third, fourth और सिक्स्थ, है ना।
हाँ सिक्स।
तो इनके लिए भी करियर में अच्छा होगा बुरा होगा?
टेंथ एक्टिव है,
अच्छा है सर, अच्छा है।
टेंथ एक्टिव है, सेकंड एक्टिव है,
सिक्स्थ और थर्ड दोनों।
सिक्स्थ भी एक्टिव है, है ना। तो इनके लिए भी करियर में लियो ascendant, अगर मान लीजिए करियर में कोई प्रमोशन वगैरह एक्सपेक्ट कर रहे थे या ज़्यादा पैसा एक्सपेक्ट कर रहे थे, या कोई लियो ascendant है जो कि अपना पहला जॉब ढूंढ रहा है, राइट, तो उनके लिए ये this transit will open up those opportunities, है ना। ये समझ में आया?
Yes, sir.
Jupiter का transit अगर टेंथ हाउस से हो रहा है तो उनके लिए ये सारे हाउसेज जो हैं वो एक्टिव कर देता है। अगर किसी को, अ, अपने जॉब की वजह से ट्रैवल वगैरह करना है तो उसकी भी पॉसिबिलिटी जो है वो होती हैं। उसके अलावा क्या ये प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं? बिल्कुल खरीद सकते हैं। प्रॉपर्टी की वजह से इनका कहीं पे, अ, ट्रांसफ़र हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, मतलब जगह चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। हो सकता है कि वो घर की वजह से हो, मतलब सॉरी जॉब की वजह से हो, क्योंकि टेंथ भी एक्टिव है, ट्वेल्थ भी एक्टिव है, थर्ड भी एक्टिव है, है ना। ये समझ में आ रहा है किस तरीके से मैं हाउसेस को मिला करके प्रिडिक्शन करने की कोशिश कर रहा हूँ?
Yes sir.
Yes, sir.
वो पहले का प्रिंसिपल बिल्कुल प्लीज याद रखिएगा कि अगर इन हाउस लॉर्ड्स का जो लॉर्ड है, जो प्लेनेट है, वो भी एक्टिव हो रहा है Jupiter के थ्रू, राहु के थ्रू या सैटर्न के थ्रू, तो उसके होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, ठीक है। Now we will move to Virgo. Okay, so if we look at Virgo, Virgo के लिए what is it is that Jupiter will activate?
First house, second house, third house, fifth house,
First house को एक्टिवेट करेगा, सेकंड हाउस को एक्टिवेट करेगा, थर्ड हाउस को एक्टिवेट करेगा, और किसको?
Third,
fifth.
ninth house.
एक एक करके चलते हैं, ठीक है। First is active,
Yes. Second is active. Third is active.
second is active, third is active,
Fifth is
Fifth.
fifth is active because Capricorn का साइन आता है,
ninth is Yes, sir.
ठीक है, और नाइन्थ इज एक्टिव, राइट,
Yes.
और eleventh is also active.
And 11th is active.
Okay, अभी वर्गो के साइन के लिए अगर मान लो कि फर्स्ट एक्टिव है और फिफ्थ एक्टिव है और नाइन्थ एक्टिव है, तो अगर ये इंसान अगर जॉब में भी है, हायर एजुकेशन करे तो इसके लिए अच्छा रहेगा। मतलब I am just trying to give random predictions. Okay, eleventh active है, नाइन्थ एक्टिव है, फिफ्थ एक्टिव है, तो प्रमोशन ढूंढ रहा था जॉब में, राइट, तो वो उसको मिल सकता है, राइट, क्योंकि प्रमोशन प्राइमरली किससे मिलता है, मतलब इच्छा पूर्ति होती है, एलेवेंथ हाउस हुआ, लेकिन आपको नया पोजीशन जो है वो फिफ्थ से भी आप देखते हैं, right. Does that make sense? मतलब फिफ्थ एक्टिव है, नाइन्थ एक्टिव है, एलेवेंथ एक्टिव है, तो पैसा दे सकता है। सेकंड क्योंकि एक्टिव है तो वो इनकम बढ़ा सकता है, है ना। ये समझ में आ रहा है?
Yes.
फर्स्ट एक्टिव है तो हेल्थ पे काम, मतलब हेल्थ के लिए कुछ अच्छा दे सकता है, क्योंकि वहाँ साइन भी कौन सा है, वर्गो का साइन है, है ना। उसको Jupiter एक्टिव कर रहा है तो हो सकता है कि इंसान अचानक से अपने हेल्थ के बारे में कुछ सोचना लगे और सोचे कि मैं इसके बारे में कुछ अच्छा करने की कोशिश करूँ। सेकंड एक्टिव है और फिफ्थ भी, फिफ्थ भी एक्टिव था,
Yes sir.
Fifth active है, सेकंड एक्टिव है, तो परिवार में बच्चा अगर मान लीजिए if somebody is planning to have a kid और उनका दशा भी वैसा चल रहा है तो उनको बच्चा हो सकता है,
Yes.
क्योंकि एलेवेंथ भी एक्टिव है, राइट, इच्छा पूर्ति का भी घर एक्टिव है, तो फिफ्थ, फिफ्थ एलेवेंथ सेकंड तीनों एक्टिव है, तो बच्चा भी वो जो है इस टाइम के अंदर दे सकता है, बिल्कुल दे सकता है, है ना।
Second, second, eleventh भी एक्टिव है।
एक बारी आप
सर बच्चे की शादी भी
बच्चे की शादी बच्चे की उंगली से देख लेंगे सर,
जैसे आप बारी आप।
बट आप सही बोल रहे हैं, मतलब आपकी बात सही है, मैं समझ रहा हूँ आप क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि आप फिफ्थ हाउस से जो है सेवन्थ हाउस आपने एक्टिव करवाया, फिफ्थ भी एक्टिव है,
नाइन्थ जनरली रिलीजियस सेरेमनी का होता है एंड सेकंड फैमिली भी बढ़ रहा है,
बिल्कुल। नाइन्थ होता है रिलीजियस सेरेमनी का।
तो नाइन्थ भी एक्टिव है ना, फिफ्थ नाइन्थ एंड सेकंड।
हाँ, तो वो आप बोल बिल्कुल सही रहे। तो वर्गो पे चले जाते हैं। वर्गो के लिए क्या एक्टिव है? फर्स्ट हाउस एक्टिव है, सेकंड हाउस एक्टिव है, ठीक है, थर्ड हाउस एक्टिव है, और
थर्ड हाउस एक्टिव है, fifth and ninth and eleventh.
हाँ फिफ्थ नाइन्थ और एलेवेंथ ही एक्टिव है। और ठीक है, उसके हिसाब से जो अगर मान लो ये इंसान इसको हायर एजुकेशन के लिए जाना है, क्योंकि फिफ्थ और नाइन्थ एक्टिव है, तो हायर एजुकेशन के लिए अगर जाए तो it is a very good time for them. अगर वो जॉब में कोई प्रमोशन ढूंढ रहे हो तो प्रमोशन मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि सेकंड एक्टिव है, एलेवेंथ एक्टिव है, फिफ्थ और नाइन्थ एक्टिव है, तो डिजायरेबल मतलब इस इनकम में सफिशिएंट इंक्रीमेंट के साथ एक अच्छा पोजीशन जो है ये उनको लाइफ में जो है वो मिल सकता है। अगर ये, अ, फैमिली में, अगर ये मतलब फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं, इनको बच्चे के लिए देख रहे हैं, तो सेकंड हाउस एक्टिव है, फिफ्थ एक्टिव है, एलेवेंथ एक्टिव है, तो इनको बच्चा भी दे सकता है। और जैसा उत्सव जी ने बोला था कि अगर मान लीजिए कि ये वर्गो ascendant का जो कोई बच्चा हो उसकी शादी के लिए भी अगर ये देख रहे हो तो वो भी जो है ये वो इनको दे सकता है। ठीक है, ये समझ में आया? इसमें किसी को डाउट? एक बात का इनको ध्यान अगर किसी चीज़ का रखना है तो वो ये रखना है कि आप, अ, हेल्थ का इनको मतलब सोचना पड़ेगा, या इन जनरल इनका ध्यान जो है ऑटोमेटिकली अपने हेल्थ की तरफ जाने वाला ही है, राइट। क्योंकि Jupiter अगर वर्गो के साइन को एक्टिवेट कर रहा है, राइट, और कहाँ बैठा है इनके लिए Jupiter, कौन से हाउस में जा रहा है? नाइन्थ हाउस में, राइट। तो ऑटोमेटिकली वो कहीं ना कहीं अपने हेल्थ के बारे में पॉजिटिव कुछ सोचेंगे और उसके बारे में जो भी उनको कुछ, कुछ करना, कुछ ना कुछ करना है वो करेंगे। ये समझ में आया वर्गो के बारे में?
Yes sir.
सर सर एक क्वेश्चन कर सकती हूँ सर?
अब आते हैं ली। जी मैम बिल्कुल।
सर कोई वर्गो ascendant है सर और उसको सर हेल्थ प्रॉब्लम्स चल रही हैं इस समय काफी सीरियस, तो क्या सर वो Taurus में आने से उसको ठीक हो सकता है सर?
अगर वर्गो ascendant को कोई हेल्थ प्रॉब्लम चल रहा है,
हाँ जी, वो हॉस्पिटल।
मैम देखिए जैसे मैंने कहा कि हेल्थ पे उनका ध्यान जाएगा ही जाएगा, लेकिन जो दशा चल रही वो अगर फिफ्थ हाउस से रिलेटेड हो तो उनको हो सकता है कि अपने परेशानी के लिए कोई ना कोई सोल्यूशन मिल जाए उनको लाइफ में।
Yes sir, tenth house fifth house से रिलेटेड चल रही है सर, शनि की चल रही है।
यस, तो अगर मान लीजिए वैसा है तो फिर जो है इनको कोई ना कोई सोल्यूशन जो है वो मिल सकता है।
हाँ जी, ठीक है सर, हाँ जी, थैंक यू सर।
उसके बाद कौन सा है? हाँ बोलिए sir.
Sir, because, uh, Jupiter is the fourth lord for Virgo ascendant, will this help in, uh, say, property purchase because of the fourth lordship of Jupiter?
hmm. Yes sir, it can help, yes sir, because now it is the agent of the fourth lord, uh, sorry, uh, agent of the fourth house, and it has to give results.
It will.
But per se, you know, the fourth lord in some way has to be active now. So if let's say ये जो Jupiter है इसको घर देना है अगर इसी वर्गो ascendant के लिए, तो अब हमको देखना पड़ेगा कि जो इनकी कुंडली में Jupiter जो है वो वर्गो के साइन में बैठा हो, अ, Taurus के साइन में बैठा हो, कैंसर के साइन में बैठा हो, क्योंकि वो फोर्थ लॉर्ड भी एक्टिव होना जरूरी है। उसको Jupiter activate अगर कर रहा है तो आप बोल सकते हैं वैसा कि ये कर सकता है,
Correct. Perfect.
ठीक है। अब उसके बाद अगर हम मान लीजिए लिब्रा साइन की बात करें तो लिब्रा साइन के लिए भी क्या क्या एक्टिव है उनका। सबसे पहले तो ascendant एक्टिव है क्योंकि साइन ऑफ लिब्रा एक्टिव है ही। फिर उनका,
Fourth house,
First, second, fourth, eighth and twelfth
first second.
मैं रिपीट करता हूँ मैम एक second, we will start from the beginning.
and tenth.
सबसे पहले जो साइन ऑफ Taurus है उनका एट्थ हाउस में आ रहा है, तो eighth house is active, okay.
हाँ जी।
उसके बाद उनका टेंथ हाउस एक्टिव है, ओके। उसके बाद उनका जो फर्स्ट हाउस, Twelfth house भी एक्टिव है, फर्स्ट हाउस भी एक्टिव है, सेकेंड हाउस भी एक्टिव है।
Twelfth house active.
तो eighth, tenth, twelfth, first, second and fourth, right. These are the houses which are active for a Libra ascendant. तो इनको कैसे कैसे रिजल्ट ये सोच सकते हैं, क्योंकि एट्थ एक्टिव है, एट्थ के साथ टेंथ एक्टिव है, तो रिसर्च के प्रोफेशन में है तो then it is good, otherwise they can expect some ups and downs in the profession, ठीक।
Yes sir.
Only because of this Jupiter transit. हो सकता है कि कुंडली में बाकी चीजें जो हैं वो पॉजिटिव चल रही हों तो वो देखने को ना मिले, राइट। लेकिन Jupiter के transit के हिसाब से अगर हम देखें तो एट्थ और टेंथ का कनेक्शन बन रहा है, साथ ही साथ ट्वेल्थ का भी कनेक्शन बन रहा है, राइट। तो हो सकता है कि इनको अपने प्रोफेशन की वजह से ट्रैवल करना पड़े या कहीं दूर जाना पड़े, है ना, क्योंकि एट्थ, टेंथ और ट्वेल्थ का कनेक्शन जो है वो बन रहा है, ठीक है। एट्थ और सेकंड का भी कॉम्बिनेशन बन रहा है, तो जो इनकम है उसके अंदर भी कुछ अप्स एंड डाउन जो है वो इनको देखने को मिल सकता है, है ना। अब ये दो अगर आपको लगे कि निगेटिव कोनोटेशन की बातें हैं तो उसका एक रीज़न ये भी हो सकता है कि वर्गो ascendant के लिए भी जो Jupiter है वो किसका लॉर्ड है, सिक्स का और थर्ड का, सॉरी लिब्रा ascendant के लिए जो, अ, Jupiter है वो थर्ड का और सिक्स का लॉर्ड भी बनता है, राइट।
Third and sixth.
तो सिक्स का लॉर्ड है तो वैसे भी थोड़ा सा एक निगेटिव है ना, मेलेफिक नहीं बोलते उसको,
Malefic. Sorry. हाँ जी।
तो वो एक निगेटिव जो रिजल्ट देने की कोशिश जो है वो कर सकता है, ठीक है। उसके बाद और कोई हाउसेस आपको लगता है कि जो इनके लिए एक्टिव है उसके हिसाब से कुछ ये रिजल्ट हो सकते हैं?
अब देखिए फोर्थ हाउस इस केस में भी एक्टिव है, है ना, लेकिन अगर आपको देखना पड़े कि इस केस में अगर आपको घर के चांसेस देखने पड़े वर्सेस कैंसर ascendant के केस में देखना पड़े, राइट, तो कहाँ पे आपको लगता है ज़्यादा चांसेस है? मतलब टिपिकली अगर आप देखें तो कैंसर के लिए ज़्यादा चांसेस होंगे, राइट, क्योंकि ये इंसान कहाँ उलझा रहेगा मोस्टली। Jupiter जो है इनकी कुंडली में सिक्स्थ का लॉर्ड है, एजेंट किसका है, सिक्स्थ का, है ना। एक्टिव किसको किसको कर रहा है, एट्थ को कर रहा है, ट्वेल्थ को कर रहा है, तो इंसान और बहुत सारी चीज़ों में उलझा रहेगा, है ना। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि घर नहीं होगा, बट चांसेस फिर भी कम है। दशा अगर सपोर्ट कर रही होगी तो घर भी जो है वो बिल्कुल हो सकता है, लेकिन पहला प्राइमरीली ये कहाँ पे उलझा रहेगा, वो उलझा रहेगा अपने सिक्स्थ हाउस की वजह से जो है एट्थ, टेंथ, ट्वेल्थ, इन सब के सिग्निफिकेशन में जो है वो उलझा रहेगा। ऐसा भी नहीं कह सकते कि पैसा नहीं बढ़ेगा, बिल्कुल बढ़ सकता है। Six active, sorry six active नहीं है, लेकिन सेकंड एक्टिव है, टेंथ एक्टिव है, एट्थ भी एक्टिव है, तो अचानक से पैसा भी आ सकता है, लेकिन वो उसमें अप्स एंड डाउन्स देखने को भी जो है इनको मिल सकता है। ठीक है, ये समझ में आया?
Yes.
From health point.
अब उसके बाद कौन सा है, स्कॉर्पियो ascendant. ठीक, स्कॉर्पियो ascendant के लिए क्या कौन कौन सा है? सबसे पहले सेवन्थ हाउस एक्टिव है, क्योंकि Jupiter जो है वो सेवन्थ हाउस में उसका transit हो रहा है। उसके बाद नाइन्थ हाउस एक्टिव है, तो सेवन्थ और नाइन्थ हाउस एक्टिव हुआ तो सबसे पहले तो ये मुझे देखने में अच्छा लग रहा है, राइट। उसके बाद और क्या एक्टिव है, एलेवेंथ हाउस है ना, Twelfth भी एक्टिव है, फर्स्ट भी एक्टिव है और फिर थर्ड एक्टिव है, राइट।
Twelfth and first.
तो अगर मान लीजिए सेवन्थ और नाइन्थ एक्टिव है और फर्स्ट भी एक्टिव है और ये इंसान भी शादी के लिए सोच रहा है, तो क्या शादी हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, है ना, हो सकती है।
Sir.
Ninth और ट्वेल्थ एक्टिव है और ascendant फर्स्ट हाउस भी एक्टिव है, ये इंसान फॉरेन जाने की सोच रहा है, तो क्या जा सकता है? बिल्कुल जा सकता है, है ना। समझ में आया ये?
Yes sir, yes sir.
Yes sir.
और क्या क्या सोच सकते हैं इन हाउसेस से रिलेटेड? मतलब आप ऐसे अगर इंडिविजुअल हाउस से भी देखना है तो सेवन्थ का रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, नाइन्थ का हाउस का रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप, एलेवेंथ हाउस का रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ट्वेल्थ हाउस का रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि सेवन्थ और ट्वेल्थ दोनों एक साथ एक्टिव है, तो अगेन इस केस में भी थोड़े टाइम के लिए हो सकता है कि आप पार्टनर से जो है वो दूर जा सकते हैं। ठीक है, उसका मतलब ये नहीं कि तलाक होता है, हो सकता है कि फॉर सम रीजन ट्रैवल की वजह से हो सकता है, क्योंकि नाइन्थ भी एक्टिव है ना, ट्वेल्थ भी एक्टिव है, तो हो सकता है कि आपको काम की वजह से या किसी चीज़ की वजह से थोड़ा टाइम के लिए पार्टनर से दूर रहना पड़े। ओके, तो उस तरह के रिजल्ट जो है वो आप एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट कर सकते हैं, मोर सो क्योंकि इस केस में फिर थर्ड भी एक्टिव है, तो थर्ड भी किसको दिखाता है, ट्रैवल को दिखाता है, है ना। तो एक चीज़ तो आप कह सकते हैं कि ट्रैवल तो ये डेफिनेटली लाइफ में कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये लोग। ये समझ में आ रहा है किस तरीके से मैं हाउसेस को जोड़ करके प्रेडिक्शन करने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना।
Yes sir.
इसमें कोई, कोई, कोई डाउट है, कुछ क्वेश्चन है? देखिए अभी क्या है ना कि जैसे हम आगे आगे डिस्कस करते जाएंगे तो आपको ऑटोमेटिकली खुद से भी समझ में आने लगेगा कि किस तरीके से हाउसेस को जोड़ करके जो है हमको प्रेडिक्शन करना है, राइट।
अब नेक्स्ट चलें, उसके बाद आता है सैजिटेरियस ascendant, है ना। सैजिटेरियस ascendant के लिए सबसे पहले क्या एक्टिव है? सिक्स्थ हाउस एक्टिव है, ठीक है। उसके बाद क्या एक्टिव है? एट्थ हाउस एक्टिव है।
Eighth,
उसके बाद क्या एक्टिव है?
tenth,
tenth कैसे, अच्छा टेंथ कैसे एक्टिव है? अच्छा हाँ टेंथ तो एक्टिव है बिल्कुल। तो सिक्स्थ एक्टिव है, एट्थ एक्टिव है, टेंथ एक्टिव है, एलेवेंथ भी एक्टिव है, राइट।
eleventh and twelfth.
Twelfth भी एक्टिव है। और कौन सा एक्टिव? सेकेंड।
हाँ सेकंड।
और तो और कुछ है एक्टिव?
नहीं सर।
ठीक है। अब मान लीजिए कि मुझे सिक्स्थ, एट्थ, टेंथ, एलेवेंथ को मिलाना हो, राइट, तो मैं कह सकता हूँ कि करियर में मेजर एक ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है, क्योंकि एट्थ इन्वॉल्व है, सिक्स्थ और टेंथ इन्वॉल्व है, एलेवेंथ इन्वॉल्व है, बट क्योंकि सिक्स्थ, टेंथ और एलेवेंथ भी इन्वॉल्व है, और तो ये पॉजिटिव भी हो सकता है ये ट्रांसफॉर्मेशन, प्रोवाइडेड की दशा जो है वो पॉजिटिव हो, राइट। ट्वेल्थ हो, ट्वेल्थ और सिक्स दोनों है, तो बेटर है कि हेल्थ के ऊपर थोड़ा खर्च कर लें, जैसे मैंने पहले कहा था, राइट, कि खुद से जाकर के थोड़ा टेस्ट वेस्ट करवा लीजिए, थोड़े पैसे खर्च कर लीजिए, किसी को मेडिसिन दान में दे दीजिए, है ना। तो इस तरह का कुछ कुछ हमको जो है कर लेना चाहिए, है ना। करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? करना चाहिए।
यस।
सिक्स्थ हाउस में है, सिक्स्थ एक्टिव है, Jupiter खुद भी सिक्स्थ हाउस में है, लोन लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए? इस केस में,
नहीं।
लेना चाहिए। नहीं।
इस केस में तो बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि सिक्स्थ हाउस में खुद ही बैठा हुआ है और वहाँ Taurus का साइन है, तो आपको अभी तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, ठीक है।
नहीं।
इनफैक्ट जो, क्योंकि राहु कहाँ पे है इनके लिए, वो फोर्थ हाउस में है, तो वहाँ से, अ, घर वगैरह के लिए भी अगर आप लोन वगैरह का सोच रहे हैं तो ये this may not be the right time, है ना। थोड़ा अगर अवॉइड कर सकते हैं घर वर देख लीजिए, बाद में जा करके जो है वो फिर आप लोन लीजिएगा। खुद का इन्वेस्टमेंट करके डालना है तो वो सोच सकते हैं, है ना। लेकिन इनकम बढ़ने के चांसेस हैं क्या? बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि सिक्स्थ, टेंथ और सेकंड तीनों एक साथ एक्टिव है, एलेवेंथ भी एक्टिव है, एट्थ भी एक्टिव है। एट्थ एक्टिव है तो अचानक से भी पैसा आ सकता है, हो सकता है कि उसमें अप्स एंड डाउन्स हो, राइट, वो स्टेबल ना हो, लेकिन आ सकता है, राइट। तो ये सारे हाउसेस को मिला करके जो है हम देखेंगे इन सब चीज़ों को। क्या ये बीमार पड़ेंगे? डेफिनेटली बीमार पड़ेंगे, है ना। ये समझ में आया इसमें, इस केस में कैसे हमने सारे हाउसेस को जोड़ा?
Yes sir.
और पूछिए अगर इसमें कुछ पूछना है, नहीं तो फिर हम लोग कैप्रिकॉर्न ascendant के ऊपर चले जाएंगे, ठीक। उसके बाद, अ, उसके बाद
कैप्रिकॉर्न।
हाँ, अब आता है कैप्रिकॉर्न ascendant. तो कैप्रिकॉर्न ascendant के लिए सबसे पहले कौन सा हाउस एक्टिव है? Taurus का साइन कहाँ आता है उनके लिए?
Fifth house.
तो फिफ्थ हाउस एक्टिव है। कैंसर का साइन कहाँ आता है? सेवेंथ में, तो सेवेंथ एक्टिव है। तो इतने दोनों से ही आप बता सकते हैं कि अगर प्यार व्यार में मतलब कोई रिलेशनशिप कोई ढूंढ रहा है या ऐसा कुछ कर रहा है तो वो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, राइट। उसके बाद कौन सा हाउस एक्टिव है?
Ninth house,
Tenth.
ninth house active है,
9, 10 and
Yes.
ninth भी है, नाइन भी है, टेन भी है, इलेवन भी है, है ना, ascendant तो है ही,
11.
सेवन भी होगा।
हाँ सेवन भी है, बिल्कुल है। तो वही कहा five seven nine ten eleven और ascendant, ये सारे के सारे एक्टिव हैं, है ना। तो देखिए इनके केस में अगर कोई पूछे कि अच्छा रिजल्ट देगा तो भाई मोस्ट लाइकली तो वो अच्छा ही रिजल्ट दे रहा है। फिफ्थ को भी एक्टिव कर रहा है, सेवन्थ को कर रहा है, नाइन्थ को कर रहा है, टेंथ को भी कर रहा है। तो नाइन्थ और टेंथ अगर एक साथ एक्टिव होते हैं तो क्या होता है? सिर्फ नाइन्थ और टेंथ, बाकी भूल जाइए, तो क्या हो सकता है? जॉब के लिए अच्छा हो सकता है, लेकिन हो सकता है कि जॉब में कुछ ट्रेनिंग करनी पड़े, हो सकता है कि कोई इंटर्नशिप ढूंढ रहा है तो उसको इंटर्नशिप मिल जाए। इंटर्नशिप का मतलब क्या होता है? आप पढ़ते पढ़ते सीखते हैं, सॉरी पढ़ते पढ़ते मतलब काम करते हैं, सीखते सीखते हैं। तो नाइन्थ और टेंथ एक्टिव होगा तो वैसा हो सकता है। फिफ्थ तो क्योंकि एक्टिव है ही। शादी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। क्यों? क्योंकि सेवन्थ और नाइन्थ दोनों एक्टिव हैं। लव मैरिज हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। फिफ्थ सेवन्थ नाइन्थ तीनों एक्टिव हैं। एलेवेंथ एक्टिव है तो इच्छा पूर्ति हो सकती है, है ना। किसी लड़की का अगर चार्ट हो तो फिफ्थ और नाइन्थ और एलेवेंथ तीनों अगर एक्टिव है तो अगर बच्चा होना का प्लान कर रहे हैं तो वो भी, क्योंकि फिफ्थ लड़की के चार्ट में जो नाइन्थ हाउस होता है that is also very important for
Child birth.
conceiving a child, है ना। तो ये
इस इसमें भी ना सर, अगर अम, उनके, आई एम सॉरी, उनके जो चिल्ड्रन है उनकी भी शादी हो सकती है, क्योंकि फिफ्थ एंड नाइन्थ दोनों एक्टिव हैं।
हम्म, हो सकती है। तो इस तरीके से आपको बस क्या करना है कि कौन-कौन से हाउसेज जो हैं वो एक्टिव हैं वो देखिए आप। मतलब उसके लिए भी सिंपल है कि Taurus का साइन, कैंसर का साइन, वर्गो का साइन, लिब्रा का साइन, स्कॉर्पियो का साइन, ये सब कहाँ कहाँ है, राइट। और कैप्रिकॉन का साइन वो कहाँ कहाँ है कुंडली के अंदर, वो हाउसेज अभी जो है वो Jupiter एक्टिव करेगा, उसके हिसाब से जो है वो रिजल्ट जो है कुंडली के अंदर दे सकता है। उन हाउसेज को कंबाइन करके हमको देखना है। ओनली थिंग इज दशा should be supportive again and again, you know like has to be like that. Okay, अगर दशा आपको सपोर्ट कर रहा है या फिर उस कोई हाउस एक्टिव हो रहा है, उस हाउस का हाउस लॉर्ड भी एक्टिव हो रहा है साथ ही साथ, तो फिर रिजल्ट आपको डेफिनेटली जो है वो मिल जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़े,
Yes sir.
एक सेकंड।
अब चलते हैं किसके ऊपर,
Aquarius.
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 Aquarius,
Aquarius जो है वो उसके लिए क्या क्या एक्टिव है?
Fourth house, sixth house,
हम्म, नहीं नहीं, ऐसे थोड़ा साइन बोलते जाइए, नहीं तो विजुअलाइज नहीं कर पाएगा।
eight,
साइन मतलब Taurus एक्टिव है तो फोर्थ हाउस एक्टिव है, राइट। कैंसर के हिसाब से सिक्स हाउस एक्टिव हो गया,
sixth house.
6,
एट्थ हाउस भी एक्टिव हो गया, राइट, और
हाँ, Ninth house Libra
Virgo has 8. 9, ninth house in Libra,
ninth भी एक्टिव है, okay,
and Scorpio in tenth,
Scorpio 10th house,
tenth house भी एक्टिव है, ओके, और
and Capricorn is 12.
twelfth.
Capricorn is twelfth, okay. अब इनके लिए सिक्स एट ट्वेल्व तीनों एक्टिव है, है ना। हम ये भी कह सकते हैं कि नाइन्थ भी चलो एक्टिव है, but all three six eight twelve all of them are active, okay. तो it will be a mixed result. अगर आप देखिए तो कोई भी आप कॉम्बिनेशन बनाएंगे उसमें कहीं ना कहीं सिक्स एट ट्वेल्व तो इसके केस में आएगा ही आएगा, राइट, आएगा ही नहीं आएगा?
तो फोर्थ हाउस एक्टिव है, फोर्थ के साथ साथ ट्वेल्थ भी एक्टिव है, तो आप कह सकते हैं कि भाई ये घर लेने के लिए जा सकता है। सिक्स्थ भी एक्टिव है तो आप कह सकते हैं कि लोन लेकर के घर लेने के लिए जा सकता है, इन्वेस्टमेंट करेगा लोन लेकर के। लेकिन क्योंकि एट भी एक्टिव है तो इतना ईजी नहीं होगा, बहुत दिक्कत परेशानी के साथ जो है वो काम इनका अगर होगा तो होगा। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ? अब इनके लिए भी सिक्स, सिक्स एक्टिव है, इनके लिए ट्वेल्थ भी एक्टिव है, तो सेम इनको भी अपने हेल्थ पे ध्यान देना चाहिए, ठीक, क्योंकि सिक्स्थ और ट्वेल्थ दोनों ही एक साथ एक्टिव है। एट्थ भी एक्टिव है तो बिल्कुल ध्यान देना चाहिए, राइट। तो इस तरीके से जो है आप अलग-अलग हाउसेस को मिला करके किसी भी ascendant के लिए प्रेडिक्शन जो है वो दे सकते हैं। तो अगर मान लीजिए इन जनरल बस ऐसे ही कोई एक्वेरियस ascendant वाला आए, पूछे घर हो सकता है, आप देखेंगे हाँ एक्टिव तो है, हो सकता है। फिर आप जाइए दशा देखिए, दशा सपोर्ट कर रहा है, आप देखेंगे हाँ दशा भी सपोर्ट कर रहा है, तो वो भी हो सकता है, ठीक ना। ये समझ में आया?
सर एंड इसका ये सिक्स से सॉरी दवाई डोनेट करने का ये सर।
सिक्स्थ और ट्वेल्थ क्योंकि एक्टिव है, एट्थ भी है, तो हाँ मतलब। और देखिए मैं आपको बताऊँ, जैसे जो हमने शुरू में डिस्कस किया था, if that remedy is suppose to work for you, आप खुद ही देखना कोई ना कोई आकर के बोलेगा भाई उसके इलाज के लिए ना हजार रुपये चाहिए, ठीक है, या फिर वो दवाई मांग रहा है, तुम्हारे पास है क्या, है ना।
हम्म हम्म हम्म।
जैसे एक बार मैंने ग्रुप में डाला था, आप लोग को याद होगा कि गाय के लिए मैंने पैसे मांगे थे आप सब लोगों से, पहले जो पुराने लोग हैं, है ना। अब वो गाय, वो पैसे कहाँ खर्च हुए, गाय के इलाज में खर्च हुए, राइट। तो वो ऑटोमेटिकली आपको भगवान कहीं ना कहीं से एक अपॉर्चुनिटी जो है वो दे देंगे। तो अगर वैसा कुछ आता है तो फिर मतलब क्योंकि आपको अब पता है कि क्या करना है, तो फिर आप उस बात का ध्यान रखिएगा, है ना। अब अगला आता है कौन, लास्ट, पाइसीज ascendant. तो पाइसीज ascendant के लिए सबसे पहले क्या, कौन सा हाउस एक्टिव है? थर्ड हाउस एक्टिव है।
Third house,
थर्ड के बाद कौन सा एक्टिव है?
fifth,
फिफ्थ एक्टिव है, बिल्कुल। थर्ड और फिफ्थ एक्टिव हुआ, उसके बाद
seven,
Seven, eight, nine,
seventh, eighth, ninth,
third, fifth, seventh, eighth, ninth और
nine, eleven, final.
इलेवेंथ। अब अगर मान लीजिए ये शादी करेगा, इसकी शादी हो भी हो, हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि फिफ्थ एक्टिव है, सेवेंथ एक्टिव है, नाइन्थ एक्टिव है, थर्ड भी एक्टिव है, है ना, एलेवेंथ भी एक्टिव है।
eleventh भी है।
तो लेकिन कुछ तो धमाका होगा शादी के टाइम में, क्योंकि एट भी एक्टिव है, है ना। कुछ शादी के बाद हो सकता है कोई मेजर ट्रांसफॉर्मेशन हो लाइफ में, राइट। पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, पॉजिटिव होगा, क्योंकि बाकी हाउसेज देखिए तो क्या है, सारे के सारे पॉजिटिव हाउसेज एक्टिवेटेड है, है ना। ये समझ में आ रहा है? नाइन्थ और थर्ड अगर एक्टिव है तो क्या हो सकता है कि कोई स्पिरिचुअल ट्रैवल के लिए कहीं ना कहीं जाए, राइट। फिफ्थ और नाइन्थ अगर एक साथ एक्टिव है तो, और थर्ड भी एक्टिव है तो हो सकता है कि हायर एजुकेशन के लिए घर से दूर जाना पड़े अगर कोई स्टूडेंट है तो, ठीक। और कौन सा हाउस एक्टिव है?
मतलब पहला, सबसे पहले बेसिक प्रिंसिपल, थर्ड हाउस से रिलेटेड कुछ रिजल्ट पूछे तो आप बोलेंगे हाँ हो सकता है, राइट। फिफ्थ हाउस से रिलेटेड कोई सिग्निफिकेशन पूछे तो बिल्कुल वो भी हो सकता है, राइट, क्योंकि फिफ्थ अभी एक्टिव है। सेवन्थ जो है वो अभी एक्टिव है, राइट। एट्थ जो है वो अभी एक्टिव है। फिफ्थ और अगर एट्थ दोनों एक्टिव है, एलेवेंथ के साथ एक्टिव है, ट्वेल्थ अभी इन्वॉल्व नहीं है, तो पूछे कि भाई आ, मतलब अभी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करूँ क्या, राइट। ओवरऑल कुंडली के अंदर कॉम्बिनेशन भी आपको ठीक दिखे तो उसके लिए भी अच्छा टाइम होगा, राइट। तो जितना भी आप कहानी बना सकते हैं विद दीज हाउसेस, राइट, तो वो आप बना करके बोल सकते हैं। और अभी हो सकता है कि हमने बहुत सारी चीज़ें बहुत हाउसेस के लिए नहीं डिस्कस किया, जैसे आनंद जी के लिए मैं कुछ ना कुछ तो सोच करके वो फोर्थ और नाइन्थ का बताऊंगा उनको। उसी तरीके से आप भी सोचिए, मतलब कि अगर ये हाउसेस, या फिर एक काम तो बिल्कुल करिए यार कि थोड़ा टाइम ये आइडेंटिफाई करिएगा कि अगर मुझे ये जब Jupiter का transit हुआ तो मेरे लाइफ में क्या क्या फिर रिजल्ट जो है वो आने शुरू हुए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। पाइसिस के लिए और क्या क्या कर सकते हैं? फिफ्थ सेवन्थ एक्टिव है भाई, अगर किसी को प्यार व्यार करना है तो मतलब बिल्कुल अच्छा टाइम है उस चीज़ के लिए भी, है ना, क्योंकि फिफ्थ सेवन्थ और एलेवेंथ तीनों ही एक साथ एक्टिव है, है ना। और नाइन्थ भी एक्टिव है, हायर एजुकेशन ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया, उसके लिए भी अच्छा टाइम है।
Yes sir.
कोई ट्रेनिंग करना है या तो प्रोजेक्ट, जॉब के अंदर प्रोजेक्ट चेंज होने के चांसेस है, क्योंकि थर्ड हाउस अगर एक्टिव होता है तो हो सकता है कि आप किसी एक प्रोजेक्ट में हो, उससे कोई दूसरे प्रोजेक्ट में आपको जाना है, तो could be a right time. Ninth और थर्ड अगर एक साथ एक्टिव हो तो बॉस से पैसा मांगने के लिए अच्छा टाइम रहता है। अगर आप जहाँ पे किसी जगह पे लंबे टाइम के लिए रहना चाहते हैं किसी कंपनी में, तो इट्स अ गुड टाइम जहाँ पर कि आप बॉस से बोल सकते हैं कि भाई मेरा ये करियर एस्पिरेशंस है। फिर तो आप एस्ट्रोलॉजी को बहुत माइन्यूट लेवल पे भी चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इन हाउसेस को जो है वो अभी एक्टिवेट कर रहा है, provided you know basic condition दशा शुड सपोर्ट। ठीक है,
सर किसी का पीएचडी पूरा हो सकता है।
एट्थ एक्टिव है क्या?
हाँ,
तो बिल्कुल हो सकता है।
एट्थ और इलेवेंथ है तो पीएचडी वगैरह का।
एट्थ नाइन्थ और एलेवेंथ अगर एक साथ है तो जो है पीएचडी पूरा हो सकता है। अब टिपिकली हम एट्थ को बुरा मानते हैं, लेकिन देखिए एट्थ हाउस क्या दिखाएगा, वो नाइन्थ का एंड दिखाएगा, यानी एजुकेशन का एंड दिखाएगा, राइट। क्योंकि एलेवेंथ भी है साथ में, तो एट्थ नाइन्थ और एलेवेंथ अगर हम एक साथ लें तो क्या दिखा रहा है कि नाइन्थ हाउस का काम अभी जो है खत्म हो रहा है और इच्छा भी कोई पूरी हो रही है। तो कोई रिसर्च पेपर अगर पब्लिश होकर के टिपिकली होता है तो एट्थ का भी सिग्निफिकेशन हो गया, नाइन्थ से ट्वेल्थ है तो नाइन्थ का काम भी खत्म हो गया और एलेवेंथ के साथ इच्छा पूर्ति भी हो गई पाइसिस ascendant के लिए, राइट। तो उस तरीके से भी आप इसको देख सकते हैं, है ना। ये समझ में आया?
Clear.
और कुछ डिस्कस करना है, मतलब इसमें कुछ किसी को कोई क्वेश्चन पूछना है?